यहाँ पे एक लेटेस्ट रोम का अपडेट आया है जो कि ROG edition plus H T edition का कॉम्बिनेशन है, यानी कह सकते हो दोनों का एक Hybrid rom है, जहाँ पे आपको दोनों के रोम के बेनिफिट्स आपको देखने को मिलते हैं और ये रोम रियली में आपको पसंद आने वाला है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये रोम कैसा है, कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है और कुछ कमियां वगैरह है या नहीं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। एक्चुअली मैं ये वीडियो बनाते समय मेरा दिमाग ख़राब हो गया यार, दोबारा ये शूट करना पड़ रहा है क्योंकि जब फर्स्ट टाइम मैंने रिकॉर्ड कर लिया पूरा वीडियो तो देखा कि यार मैंने कैमरा ही स्टार्ट नहीं किया, तो दोबारा ये रिपीट कर रहा हूँ यार। <laughs> बहुत दुख होता है जब ऐसा गलती हो जाता है सम टाइम, बट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे माई डिवाइस में आप देखो कि rog Edition का आपको लोगो दिखाई देता है और यहाँ पे ROG Ht Edition है जो कि 14.0.23.7.3 पे रन कर रहा है, जो कि यू बीटा रोम है। और यहाँ पे आपको दिखाई देता है डिटेल एंड इन्फो में एंड्रॉयड 13, 6 मंथ का सिक्योरिटी पैच और प्रिफ का कर्नल वगैरह आपको जो नज़र आ जाता है। स्मूथनेस सेम बाकी अदर रोम जैसा ही आपको दिखाई देता है, जो कि काफ़ी सही तरीके से काम करता है। और नीचे आते हैं तो आपको एडिशनल में मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि आप बेनिफिट ले सकते हो। सेम वही फ्लोटिंग विंडो, मेमोरी एक्सटेंशन आपको मिलता है वर्किंग। अनदर ऐप्स के अंदर ज़्यादा ऑप्शन नहीं दिए गए हैं और बैटरी थोड़ा मॉडिफाइड वाला सिक्योरिटी यूज किया गया है, जिसकी वजह से आप देखो टेम्परेचर नंबर दिखाई देता है, बूस्ट चार्जिंग ऑटोमेटिक और शेड्यूल के भी ऑप्शन है। और इनके फॉन्ट आपको डिफरेंट देखने को मिल रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट फॉन्ट हमेशा Ht Edition के अंदर यूज किया जाता है, तो उसी का ये रोग वाला मिक्स एडिशन है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको दिखाई देता है फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट, जो कि आपका वर्किंग रहेगा। यहाँ पे एडवांस वाला लेटेस्ट वाला है जो लॉन्चर यूज करा गया है, जिसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे आप नीचे की ओर देखोगे तो फोल्डर से रिलेटेड एनिमेशन वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आईफोन का आप लुक डाल सकते हो, साथ साथ यहाँ पे क्लियर का जो बटन है वो अलग अलग कर सकते हो, चेंजिंग बैकग्राउंड ब्लर सिंपल या कंप्लीट होना चाहिए, टैब का छोटा बड़ा करना, स्क्रॉलिंग वगैरह, ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलती है। जहाँ पे आप देखोगे किस तरीके से यहाँ पे चीज़ें देखने को मिल रहा है और आपका क्लोज ऑल का बटन यहाँ पे दिखाई देता है, तो ये चीज़ सही लगा मुझे। अनदर यहाँ पे आपको आइकन के अंदर देखने को मिल जाता है बैकग्राउंड, मोनेट डार्क और मोनेट यहाँ पे लाइट, और यहाँ पे फोर्स वाइट आइकन का भी एक नया ऑप्शन दिखाई देगा। फोल्डर एनिमेशन वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे आपको वाइट सर्च इंजन किस टाइप का लुक में चाहिए गूगल का, वो आप चेंज कर सकते हो। रो एंड कॉलम बहुत ज़्यादा यहाँ पे मिलते हैं, प्लस में एनिमेशन 3-4 देखने को मिलते हैं, जो कि डिफ़ॉल्ट, ऑप्टिमाइज, यहाँ पे MIUI 11 और फोल्ड के ऑप्शन हैं, जो कि मैंने ये एनिमेशन आपको पहले भी शो कर रखे हैं, तो ये अच्छे से काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आता। बाकी वही सेम कॉमन ऑप्शन आपको मिलेगा। और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन में कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग मिलती है, जैसे कि यहाँ पे सेट में वही नोटिफिकेशन ग्रुप वाला ऑप्शन मिल जाता है, एक्सपेंड टॉप नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, वेदर का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन लॉग जो हिस्ट्री है ना वो देखने को मिल जाता है।
नीचे की आने के बाद प्रेस एंड होल्ड का एक बटन मिलता है जहाँ पे आप सिम या फिर नेटवर्क यहाँ पे प्रीफर कर सकते हो। और जब भी आप कंट्रोल सेंटर में आके लॉन्ग प्रेस करोगे ना सिम के ऊपर, तो जो भी आपने सेटिंग सेट कर रहा है वहाँ पे लेके चला जाता है। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा अच्छा लगा, यूजफुल भी होने वाला है। अगर आप कोई ऐसा सिम यूज करो जहाँ पे टू जी थ्री जी बार बार चेंज होते रहता है, फोर जी वगैरह, तो आप यहाँ से उसके हिसाब से चेंज करके रख सकते हो ताकि आप बार बार है जो अंदर सेटिंग में ना जाओ, यहीं से हो जाए लॉन्ग प्रेस करके। बाकी कुछ आइटम शो एंड हाइड के ऑप्शन है और स्टेटस बार के ऑप्शन मिलते हैं, जहाँ पे आप क्लॉक को चाहो तो कलर दे सकते हो, सेकंड वगैरह इनेबल और डिसेबल कर सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी है जो कर रखा है, और साइज को छोटा बड़ा भी कर सकते हो। नेटवर्क टाइप आप देखो थोड़ा डिफरेंट है, आप यहाँ पे अलग अलग लुक में जो इसे बदल सकते हो, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है और जो भी आपको यहाँ पे अच्छा लगे वो आप रख सकते हो। कुछ चीज़ें हाइड करने का ऑप्शन मिल जाते हैं, कुछ चीज़ें ऑन ऑफ करने के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट जो कि यू में रहता है वो देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे बैटरी के लुक में आप बदलाव ला सकते हो, कौन सा शेप आपको बैटरी का अच्छा लगता है, परसेंटेज किस साइड चाहिए, टैप को छोटा बड़ा करना, आइकन को छोटा बड़ा करना, उनके हर एक परसेंटेज पे अलग अलग कलर शो करने, और साथ साथ यहाँ पे आपको बोल्ड या इटैलिक चाहिए वो चीज़ आप सेट कर सकते हो बैटरी से रिलेटेड। बाकी बैक की ओर आने के बाद आपको देखने को मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेट, जहाँ पे नीचे आते हैं आपको म्यूजिक कंट्रोल मिलता है, जो कि आपका जब फ़ोन ऑफ रहेगा ना तो उस टाइम पे आप वॉल्यूम रिकॉर्ड्स का यूज करते हुए यहाँ पे वॉल्यूम वगैरह कंट्रोल कर सकते हो, साथ साथ म्यूजिक को भी आप नेक्स्ट और प्रीवियस कर सकते हो। अनदर यहाँ पे साउंड इफेक्ट में आपको हार्मन कार्डन और साथ साथ डॉल्बी का भी इफेक्ट मिल जाता है, जो कि अच्छा लगा मुझे और काम करते हैं। अनदर डिस्प्ले, जहाँ पे आपको डार्क मोड का ऑप्शन तो वर्किंग मिलता ही मिलता है, प्लस में एंटी फ्लिकर दिया गया है। और यहाँ पे देखो एक और डार्क मोड का ऑप्शन है, जो कि यहाँ से स्विच करने के बाद आपका डार्क और लाइट इनेबल होता है। तो ये थोड़ा अलग सा ऑप्शन दिया गया है और ये ऑप्शन हमेशा डेवलपर के सेटिंग में आपको मिल जाएगा, बट इस HT Edition में बाहर निकाला गया था, इसलिए ये आपको बाहर नजर आता है। रेजुलेशन हमारे किसी काम का नहीं है, बट दोस्तों को दिखा के उनके मज़े ले सकते हो, क्योंकि भाई मेरे में दिया है तेरे में नहीं है, ऐसे टाइप के, लेकिन आप इसका मज़ा खुद नहीं ले पाओगे। यहाँ पे नया UI है जहाँ पे 60, 90 और 120 के ऑप्शन तो हैं, बट यहाँ पे मुझे सिर्फ और सिर्फ 60 और 120 ही वर्किंग देखने को मिला है। बाकी आप देख लेना कि क्या तीनों काम कर रहे हैं या नहीं। ग्लो मोड किसी भी डिवाइस में काम करता हूँ मैंने आज तक देखा नहीं है। बाकी यहाँ पे एज रिड्यूस करने का ऑप्शन है, जो कि भाई मुझे नहीं लगता किसी काम के होंगे, वो भी इस टाइप के डिस्प्ले के लिए। कर्व डिस्प्ले में काम आ सकता है बट इसमें नहीं आता, बट है तो है, इग्नोर मार दो, ठीक है। ऑलवेज ऑन के अंदर एक एडवांटेज आपको मिलता है कि यहाँ पे आपको तो अनलॉक मिलता ही है टाइमिंग, बट यहाँ पे थीम यहाँ पे यूज करा गया है, जिसकी हेल्प से आप भाई थीम स्टोर से अनलिमिटेड एओडी जो भी पसंद आते हैं वो आप डाउनलोड करके यूज में ला सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे कस्टम यूज कर रहा हूँ, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे थोड़ा अच्छा लगा। और एक चीज़ मैंने यहाँ पे और भी नोटिस किया है कि जब भी मैं यहाँ पे एओडी यूज करता हूँ ना तो ऑटोमेटिक ऑलवेज पे चला जाता है, टेन सेकंड पे नहीं रहता, क्योंकि कुछ देर पहले मैंने इसे टेन सेकंड पे डाला था, I don't know why. तो आप देखो फिर से ऑलवेज पे आ गया है, तो कुछ इस तरीके से है। बाकी यहाँ पे आपको दिखाई देता है शो अनरीड नोटिफिकेशन का ऑप्शन। स्लीप के बाद यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है जो कि आपका काफ़ी हेल्प करेगा तब जब आप कोई भी चीज़ यूज कर रहे हो फ़ोन के अंदर, आप चाहते हो कि आपका डिस्प्ले लॉक ना हो, स्क्रीन ऑन रहे, जैसे कि आप कुछ फाइल डाउनलोड कर रहे हो और आप चाहते हो कि मॉनिटर करते रहे, तो उस फाइल वाले एप्लीकेशन को यहाँ पे ऑन कर दो, सिलेक्ट कर दो। उसके बाद आप जब भी एप्लीकेशन यूज करोगे ना, आपका फ़ोन परमानेंट ऑन रहेगा, ऑफ नहीं होगा। तो ये चीज़ मुझे एक अच्छा ऑप्शन लगा जो कि यूजफुल हो सकता है।
बाकी यहाँ पे आप देखोगे क्लॉक के अंदर अलग अलग फॉर्मेट में सेम फॉन्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि देखने में सही लगता है, और एक डिफ़ॉल्ट वाला फॉन्ट के साथ भी क्लॉक आपको दिखाई देता है। तो जो भी क्लॉक अच्छे लगे वो आप यहाँ पे यूज कर लेना। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन, जहाँ पे आपको rog Edition के कुछ वॉलपेपर मिल जाते हैं जो कि टोटल नाइन है, जिनमें से एक मैं यूज कर रहा हूँ। बाकी यहाँ पे आपको एनिमी के 38 वॉलपेपर कलेक्शन देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी कमाल कमाल के हैं और आपको शायद पसंद भी आएंगे इनमें से, अगर आप एनिमी के फ़ैन वगैरह हो तो डिपेंड करता है आपके ऊपर। बाकी आप अलग से भी यूज कर सकते हो। बाकी वही सेम Customization आपको मिलता है और स्मूथनेस काफ़ी सही देखने को मिला। इसके अलावा आप देखो फाइल्स का मैंने लुक चेंज कर रखा है, क्योंकि यहाँ पे सुपर आइकन वर्किंग है और टू इंटू वन वाला भी यहाँ पे आपको जो फीचर्स देखने को मिल जाता है, जो कि आप यूज में ला सकते हो, प्रॉपर काम करता है, तो ये भी आप फीचर्स का मज़ा ले पाओगे। बाकी यहाँ पे जो कैमरा दिया गया है ना वो आपको लाइका का मिल जाता है, बट यहाँ पे फोर के का सिक्सटी एफ पी एस भी दे दिया गया है, जो कि भाई हमारे किसी काम का तो है नहीं क्योंकि काम करेगा नहीं, लेकिन हाँ अदर ऑप्शन आप यूज में ला सकते हो और वर्किंग भी है। प्लस में MIUI का डायलर है तो कॉल रिकॉर्डिंग में कोई दिक्कत नहीं आने वाली, फुल मजे है। और आइकन एनिमेशन भी आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है, तो यहाँ पे ये भी आपको एडवांटेज मिलेगा। ये जो विजेट दिखाई दे रहा है ना, ये आपका MIUI HT plus का है। इसमें आप देखो कि यहाँ पे जो सन है वो मूव कर रहा है, यहाँ पे आपको फ्लिकर जैसा इफेक्ट देखने को मिल रहा होगा, बाकी टाइमिंग वगैरह। और यहाँ पे फुल्ली चाइना विजेट सपोर्ट आपको मिल जाता है, तो जितना चाहो उतना विजेट्स वगैरह आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ विजेट्स को है जो लगा रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देखो, और ये देख के काफ़ी अच्छे भी लगते हैं, तो आप ये भी सेट यहाँ पे कर सकते हो। अनदर यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल में एडवांस मिल जाता है फीचर्स वगैरह, पावर मेनू यहाँ पे सिंपल है और कंट्रोल सेंटर भी हमारा एडवांस वाला है, जहाँ पे अगर एडिट के आइकन पे आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो इस तरीके से ऑप्शन आ जाते हैं आपके सामने एडिट करने वाले हैं। और जो भी आइकन को आपको चेंज करना है कॉर्नर के ऊपर टॉप पे आप लॉन्ग प्रेस करो, यहाँ पे एडिट करने का ऑप्शन मिल जाएगा कई सारा, और किसी भी आइकन के साथ आप इसे रिप्लेस कर सकते हो, जो कि ये भी ऑप्शन मुझे यहाँ पे रियली में काफ़ी अच्छा खासा लगा है। अब रही बात यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलता है, तो आते हैं उसके ऊपर। ये है हमारा अंटूटू स्कोर जो कि 39 का है, तो 39, 40 या 41 हमारे 10.0 वर्जन पे आता है, तो अच्छा खासा रहता है। साथ साथ गीकबेंच काफ़ी परफेक्ट देखने को मिल जाता है। और 100 पे डालने के बाद जो हमारा सीपीयू टोटल है वो है एक लाख बिरासी हज़ार और मिनिमम एक लाख पचास हज़ार और नो सीपीयू टोटल डिटेक्ट किया है, जो कि नॉर्मल टेस्टिंग का है। तो उम्मीद है कि गेम ड्रॉप है और अच्छा हो जाएगा, तो ये मुझे सही लगा। अनदर बैटरी ड्रॉप जो कि आप देखो 38 आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, और जब मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये 38 का 38 ही रहता है। और यहाँ पे जो टाइमिंग हमें देखने को मिलता है वो है सिक्स आवर्स फिफ्टी फाइव मिनट का, जिसमें जीरो परसेंट बैटरी ड्रॉप हुआ है, यानी टोटल सेवन आवर्स में जीरो परसेंट की बैटरी ड्रॉप और सिम कार्ड डला हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे। अनदर यहाँ पे चार्जिंग स्पीड भी सही देखने को मिल जाता है, एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है, और गेमिंग के अंदर डिफॉल्ट सेटिंग ही मुझे देखने को मिला, कोई एक्स्ट्रा नहीं है। होता तो चलो अच्छा होता, नहीं है तो भी कोई खास फर्क नहीं पड़ता। बाकी यहाँ पे आपको जो फोटो स्टोरेज अनलॉक मिल जाता है, जो कि मुझे पसंद आया। कैमरा वगैरह हमारा वर्किंग है, जो कि अच्छी बात है। अब रही बात डिवाइस सर्टिफाइड है या नहीं, तो आते हैं अपने प्ले स्टोर के ऊपर और चलते हैं अपने सेटिंग्स पे, जहाँ पे आप देखोगे कि आपका डिवाइस जो है सर्टिफाइड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो कुछ भी मैंने शो किया सब कुछ अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कहीं पे कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली। बट एक कॉमन इशू मुझे लगा है जो कि आपके डिवाइस के रिबूट करने के बाद फेस होगा, वो है यहाँ पे ब्राइटनेस का प्रॉब्लम। जब भी आप फ़ोन को अनलॉक करोगे ना तो सम टाइम आपको जो लो ब्राइटनेस देखने को मिलेगा अनलॉक होने के बाद, जैसा कि आप देखो अभी यहाँ पे डाउन हो गया है, तो ब्राइटनेस के स्क्रॉलिंग में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे मुझे ये चीज़ नोटिस हुआ है कि आप अनलॉक करोगे तो आपका ब्राइटनेस कई बार लो देखने को मिलता है और कई बार है जो हमें सही देखने को मिल जाता है। तो ये थोड़ा सा एडजस्टमेंट यहाँ पे करना पड़ेगा। और रही बात इसे डालना कैसे है, तो डालने के लिए आपको यहाँ पे twrp 3.7 यूज करना है, जिसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। उसी का यूज करते हुए आपको इस रोम को फ्लैश करना है अपने फ़ोन के अंदर। जहाँ पे Download Link होगा वहाँ पे twrp installation guide वगैरह सब कुछ मैं मेंटेन कर दूंगा, जो कि शायद Androstuffs.com पे होगा। तो निकाल के आप इसे अपने फ़ोन के अंदर डाल सकते हो अगर आप यूज करना चाहते हो तो, क्योंकि रोम मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा, बस एक जो प्रॉब्लम है वो देखने को मिली। और हाँ, यहाँ पे जो सिस्टम साउंड्स वगैरह है वो भी चेंज किए गए हैं। जब भी आप चार्जिंग पे डालोगे वेलकम बैक मैनेजर का आपको नोटिफिकेशन आता है, और साथ ही साथ रिबूट का जो है आपको rog Edition का बूट एनिमेशन देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे थोड़ा अच्छा लगा, देख के मज़ा आया। अब आपका क्या है ओपिनियन इस रोम के बारे में, कमेंट करना, डालना चाहते हो या नहीं वो भी बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।